सो गाइस स्टार्ट करेंगे पेपर वन के टॉपिक से। तो देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे वर्ल्ड हाईएस्ट रेलवे ब्रिज के बारे में। विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल हमें देखने को मिल रहा है, इसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है चेनाब नदी के ऊपर जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू एंड कश्मीर में चेनाब नदी के ऊपर इसको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, राइट। 1250 करोड़ रुपए की लागत वाला ये पुल जो है चेनाब नदी के तल से 359 मीटर्स की ऊंचाई पर स्थित होगा। 359 मीटर्स ऊपर होगा ये चेनाब रिवर बेड से। 1250 करोड़ रुपए इस ब्रिज में लगाए जा रहे हैं। इस पुल से गुजरने वाली रेलवे लाइन की ऊंचाई एफिल टावर से 35 मीटर ऊपर जो है वो होने वाली है, यानी कि 35 मीटर ज्यादा होगी, टॉलर होगी एफिल टावर से। तो बताना जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर कि एफिल टावर जो है वो कहां पर है, राइट। कहां पर हम लोग को एफिल टावर देखने को मिलता है, देखते हैं किसका जीके अच्छा है, राइट। और मुझे तो पता है कि सभी लोगों का अच्छा हो गई, बट लिखकर बताओ जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर अभी के अभी। और पूरा होने के पश्चात जब ये एक बार कंप्लीट हो जाएगा ये ब्रिज, तो ये पुल चीन में बीपन नदी, बीपन नदी पर निर्मित शुईबाई रेलवे पुल जो कि 275 मीटर ऊंचाई पर है, इसके रिकॉर्ड को पार कर जाएगा। अभी जो रिकॉर्ड जो है गाइस ब्रिज का, कि रेलवे ब्रिज जो है वो कौन सा सबसे मतलब ऊंचाई पर हम लोग को हाइट पे देखने को मिलता है, तो वो चाइना का ये एक है 275 मीटर्स की ऊंचाई पर शुईबाई रेलवे ब्रिज। तो इसका रिकॉर्ड जो है वो तोड़ देंगे हम लोग जैसे ही हम ये अपने पुल को, अपने ब्रिज को जो है वो कंप्लीट कर लेते हैं, जो चेनाब नदी के ऊपर जम्मू एंड कश्मीर पर कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। तो ये वाली चीज़ है जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। और दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल ये हो जाएगा। कौन सा पुल? रेलवे पुल। तो ये चीज़ आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, बेसिक से फैक्ट है, सिंपल से याद रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे ओरुनोदोई योजना के बारे में। ओरुनोदोई स्कीम के बारे में अब हम लोग थोड़ी सी चर्चा करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। दिसंबर 2020 में आसाम सरकार के द्वारा शुरू की गई थी। देखो क्वेश्चन ये बनेगा कि किस पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ये ओरुनोदोई स्कीम जो है, अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूं तो मुझे बता दीजिएगा क्या होगा इसका प्रोनाउंसिएशन। ओरुनोदोई ही होगा मेरे ख्याल से शायद, अगर गलत प्रोनाउंस कर रहा हूं तो बता देना, ठीक है। तो आसाम सरकार की ये स्कीम है, याद रखना, क्योंकि यहीं से ही इस प्रकार के क्वेश्चन उठ जाते हैं कि ये बेसिक सी चीज कि ये फलाना स्कीम किस स्टेट गवर्नमेंट की है, तो आसाम की है ये सब सबसे पहली चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, राइट। और राज्य की सबसे लोकप्रिय योजना में से एक ये हम लोग को देखने को मिलती है, मोस्ट पॉपुलर स्कीम है ये आसाम के अंदर। इस स्कीम के बारे में हम लोग जानते हैं। तो इस योजना के तहत आसाम के गरीब परिवारों की महिला सदस्य को 830 रुपए की मानसिक सहायता प्रदान की जाती है। 830 रुपीज जो है वो ट्रांसफर किए जाते हैं वुमेन मेंबर्स को आसाम के अंदर, जो मार्जिनलाइज फैमिली जो होती है, यानी कि गरीब परिवार की जो महिलाएं जो होती हैं, तो उनको 830 रुपए हर महीने जो है वो सहायता प्रदान की जाती है, हर महीने 830 रुपए की। और डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर ये प्रोवाइड किया जाता है, राइट। इस योजना में हमें ये चीज़ देखने को मिलती है, राइट। और मनी जो है वो क्रेडिट किए जाते हैं डायरेक्टली महिला के बैंक अकाउंट पे, जो फैमिली की महिला हेड है, राइट, उनके बैंक अकाउंट पे, राइट। और जो कि, अ, केयर टेकर होती हैं हाउस होल्ड की, प्रमुख देखभाल करने वाली होती हैं ये परिवार की, राइट, महिलाएं। और इस योजना के अंदर हमें देखने को मिल रहा है जो गरीब और ज़रूरतमंद परिवार जो हैं, गरीब और ज़रूरतमंद परिवार, उनको अपना पैसा इच्छा अनुसार खर्च करने का विकल्प प्रदान करती है, यानी कि चॉइस प्रोवाइड कराती है पुअर को और नीडी हाउस होल्ड्स को कि ये कैसे अपना पैसा जो है वो खर्च कर सकते हैं। तो ये एक चीज़ है जिसके बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। इसमें एलिजिबिलिटी की बात करें तो इस योजना का लाभ उठाने के लिए केवल आसाम की स्थायी निवासी महिला होना चाहिए, यानी कि परमानेंट रेसिडेंट होना चाहिए उस महिला को आसाम के, राइट। और उनकी हाउस होल्ड इनकम ये 2 लाख रुपए पर एनम से कम होनी चाहिए, कि साल में यानी कि प्रति वर्ष जो है वो 2 लाख रुपए, अ, से कम जो है वो होनी चाहिए इनकी हाउस होल्ड इनकम। और इसके अलावा योजना के तहत हमें देखने को मिल रहा है कि स्पेशली एबल्ड मेंबर्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, दिव्यांगजन सदस्य जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, डिवोर्स्ड, विडो, सेपरेटेड, अनमैरिड महिला जो होती है, उनको प्रायोरिटी दी जाती है इसके अंदर। और पुअर फैमिलीज जो कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट या राशन कार्ड, अ, इसमें नहीं होती हैं, यानी कि इसमें रजिस्टर्ड नहीं होती है जो family national food security act के तहत या राशन कार्ड जिनके पास नहीं होता है, तो उनको भी प्रायोरिटी दी जाती है। और बिना महिला सदस्य वाले परिवारों, संसदों, विधायकों यानी कि एमपीज, एमएलए, चाहे वो पूर्व के हों या वर्तमान के हों, या पंचायती राज संस्थाओं के सदस्य हों या पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के मेंबर हों, या शहरी स्थानीय निकायों के सदस्य हों, अर्बन लोकल बॉडीज के मेंबर्स हों, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हों, एम्प्लॉइज हों कोऑपरेटिव सोसाइटी के, उनको इस स्कीम से बाहर जो है वो रखा गया है। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। और चार पहिया वाहन, अ, मशीनीकृत नावें यानी कि mechanised boats, four wheelers, tractors, refrigerators, air condition, washing machine या 15 बीघा से ज़्यादा एग्रीकल्चरल लैंड जिनके पास है, एग्रीकल्चरल ज़मीन जिनके पास है, वो एलिजिबल नहीं है इस स्कीम के लिए। देखो यहाँ पर इस स्कीम के अंदर आप लोग को मेनली बस ये याद रखना है, ये आसाम की है अरुणोदय स्कीम हम लोग को देखने को मिल रही है, फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट, महिलाओं को डायरेक्टली पैसे जो है वो ट्रांसफर किए जाते हैं उनके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के थ्रू, राइट। और किन महिलाओं को प्रोवाइड की जाती है, जिन महिलाओं की जो हाउस होल्ड इनकम है वो 2 लाख रुपए से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए, उससे कम की होनी चाहिए, जिनकी उससे कम की है तो उनको प्रोवाइड किया जाता है इस स्कीम का बेनिफिट। और इस स्कीम के थ्रू वो जहां मर्जी चाहे वहां पर पैसे खर्च कर सकते हैं, जो ये 830 रुपए उनके बैंक अकाउंट पे प्रोवाइड किए जाते हैं। सिंपल से ये 4-5 पॉइंट बस ध्यान में रखो, उससे बाहर का और कुछ नहीं आएगा इसके अलावा।
राइट। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ एक ही टॉपिक था गाइस। बताया जा रहा है कि अब European Union L G B T I Q freedom zone बन गई है। यूरोपियन यूनियन जो हमें देखने को मिलता है गाइस, तो उसको L G B T I Q freedom zone जो है वो घोषित कर दिया गया है। तो L G B T I Q का फुल फॉर्म क्या है जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए। इसके बारे में मैं पहले भी आप लोग को पढ़ा चुका हूँ, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन इस प्रकार का बनेगा। तो यूरोपियन पार्लियामेंट ने सिंबॉलिकली डिक्लेयर किया है पूरे के पूरे 27 मेंबर के ब्लॉक को। आपको पता होगा इसकी यूरोपियन यूनियन जो है वो 28 कंट्रीज का यूनियन हम लोग को देखने को मिलता था। फिर ब्रिटेन ने इसको एग्जिट कर दिया, ब्रिटेन अब यूरोपियन यूनियन का हिस्सा नहीं है और अब यूरोपियन यूनियन 27, अ, कंट्रीज का एक हम लोग को यूनियन या ग्रुप हम लोग को देखने को मिलता है, 27 कंट्रीज का, राइट। और इस पूरी की पूरी 27 कंट्रीज को, यानी कि पूरे के पूरे यूरोपियन यूनियन को L G B T I Q freedom zone declare कर दिया गया है। और हालांकि यूरोपियन यूनियन के अंदर मेजोरिटी ऑफ कंट्रीज जो है, अ, जैसे कि 27 में से 23 कंट्री वो सेम सेक्स यूनियंस को रिकॉग्नाइज करती हैं और 16 लीगली रिकॉग्नाइज करती हैं सेम सेक्स मैरिज को, राइट। और रेजोल्यूशन के तौर पर हमें ये चीज देखने को मिल रही है कि L G B T I Q वाले जो लोग हैं वो पूरे यूरोपियन यूनियन में कहीं पर भी रह सकते हैं, जाकर किसी भी स्थान पर निवास कर सकते हैं, राइट। और पब्लिकली अपनी सेक्सुअल ओरिएंटेशन और जेंडर आइडेंटिटी को बिना किसी इंटॉलरेंस के डर के, यानी कि उत्पीड़न के डर के बिना अपने सेक्सुअल ओरिएंटेशन और जेंडर आइडेंटिटी को जो है वो बता सकते हैं, घोषित कर सकते हैं, राइट, शोकेस कर सकते हैं पब्लिकली। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है, ये चीज इंपॉर्टेंट है। और मेनली डायरेक्टली आपसे यही चीज पूछी जाएगी कि L G B T I Q freedom zone जो है वो हाल ही में किसको घोषित किया गया है, तो पूरे के पूरे यूरोपियन यूनियन को घोषित कर दिया गया है, ध्यान रखना। अब देखिए गाइस, झारखंड भी हरियाणा कर्नाटका की राह पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। झारखंड में एक बिल लाया गया है जो कि झारखंड में प्राइवेट सेक्टर में रिजर्वेशन लेकर आ रहा है। 75% जॉब्स को रिजर्व किया जा रहा है प्राइवेट सेक्टर में लोकलाइट्स के लिए। तो ये बड़ी समस्या वाली कहानी यहां पर बताई जा रही है और हर एक स्टेट इसी डायरेक्शन में अब चल रहे हैं कि लोकलाइट्स को उन्हें रिजर्वेशन वगैरह प्रोवाइड कराना है। तो इसमें सबसे बड़ी समस्या जो है वो आगे चल के उन्हीं स्टेट्स को उठानी पड़ेगी जिन स्टेट्स के अंदर इस प्रकार के कानून लाए जा रहे हैं। अब वो कैसे, तो पहले भी मैं आपको समझा चुका हूं, अभी भी फिर से आसान भाषा में समझाता हूं। इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से, प्रैक्टिकल तरीके से समझो। जैसे कि मैं हूं, अगर मैं किसी क्षेत्र पर एक कंपनी अपनी खोलता हूं, राइट, और उस स्टेट के अंदर मैंडेटरी कर दिया गया है, कानून ला दिया गया है कि वहां पर हर 10 में से 7 या 8 लोगों को मुझे जॉब पे रखना पड़ेगा, यानी कि वहां के लोकलाइट्स को 7 या 8 या फिर 8 ही मान के चलो कि हर 10 लोगों में से 8 लोग को मुझे जब जॉब देनी होगी तो ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि वो 8 लोग यहाँ के लोकलाइट्स ही हों, यानी कि उस क्षेत्र के ही लोकल लोग हों, राइट। अब मैंने ये कंपनी यहाँ पर एस्टैब्लिश कर दी, अब मुझे ये लोकलाइट्स में वो स्किल नहीं मिल रही है जिस स्किल्स की मुझे रिक्वायरमेंट है।
लोग आकर मेरे पास इंटरव्यू देकर जा रहे हैं, बट मैं उनसे खुश नहीं हो पा रहा हूँ क्योंकि मेरी कंपनी को जिन स्किल्स की आवश्यकता है वो स्किल्स इन आठ लोगों में नहीं है। अब मैं क्या करूंगा? ऑब्वियस सी बात है कि मैं ऐसी जगह देखूंगा जहां पर इस प्रकार के रिजर्वेशन वाले कानून जो है वो नहीं होते हैं, तो मैं ऐसी जगह को प्रेफर करूंगा, ऐसी जगह को चूज करूंगा, मतलब कि मैं उस स्टेट को छोड़कर चले जाऊंगा। और उस, उस स्टेट को मैं छोड़कर चले जाऊंगा तो उस स्टेट का क्या नुकसान होगा? उस स्टेट में जो इक्का दुक्का लोगों को अगर मान लिया जॉब पहले मिल भी रही थी या ज़्यादा ही लोगों को जॉब मैं प्रोवाइड करा पा रहा था, तो वो नहीं हो पाएगा। दूसरी और सबसे मोटी बात पैसों की, मैं अगर उस स्टेट में ऑपरेट करता तो उस स्टेट गवर्नमेंट को मैं टैक्स देता, राइट, ऑपरेट करने के लिए, बट अब वो टैक्स भी चला गया, यानी कि रेवेन्यू जो है वो चली गई उस स्टेट के हाथ से, जो मैं रेवेन्यू उनके लिए जनरेट करके प्रोवाइड करा रहा था। तो अब क्या हो रहा है अल्टीमेटली? अल्टीमेटली उसी स्टेट का नुकसान हो रहा है। और इसमें और खराब बात यह हो जाएगी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हमारी रैंकिंग जो है वो डाउन हो जाएगी, कम हो जाएगी इस प्रकार के टाइट लॉज के कारण, टाइट कानूनों के कारण। समझ पा रहे हो बातों को? तो इसको मैं पहले भी हालांकि आप लोग को समझा चुका हूं और यही कॉन्सेप्ट आपको मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखना है, जो मैंने भी आपको बताया। तो चलो बात कर लेते हैं अब। तो झारखंड सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि प्राइवेट सेक्टर जॉब्स में 75% का रिजर्वेशन जो है, 75% का आरक्षण जो है वो दिया जाएगा लोकलाइट्स के लिए, रखने की बात की जा रही है। तो इसमें बिल के अंदर बताया गया है कि जो शॉप्स होती हैं, एस्टैब्लिशमेंट्स होते हैं, mines, enterprises, industries, companies, societies और trusts, limited liability partnership firm या फिर कोई भी व्यक्ति जो 10 या 10 से ज़्यादा लोगों को जॉब पे रखता है प्राइवेट सेक्टर में या किसी एंटिटी में, राइट, या फिर सरकार समय समय पर अपने अकॉर्डिंग एक नोटिफिकेशन लाके जो है वो घोषित कर सकती है कि किसको इसे शामिल करना है या किसको शामिल नहीं करना है इस 75% के दायरे के अंदर, यानी कि 75% कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल होगा, तो वो बाद में जाकर सरकार भी खुद बता सकती है। इस बिल के हाईलाइट्स की बात करें तो हर एक एम्प्लॉयर उसको रजिस्टर करना पड़ेगा एम्प्लॉयज को डेजिग्नेटेड पोर्टल में, यानी कि एक वेबसाइट जो है वो बताई जाएगी आगे चल के। उस वेबसाइट पर जब भी, भी किसी एक एम्प्लॉयर किसी को भी नौकरी पे रखता है तो उसको एम्प्लॉयर को ये मैंडेटरी होगा कि उस एम्प्लॉय की इंफॉर्मेशन जो है, उसकी जानकारी जो है वो उस पोर्टल पर उसे देनी होगी। और यहां पर बताया जा रहा है कि ये सैलरी वाली चीज यहां पर रख दी है कि जिस भी एम्प्लॉय की सैलरी तीस हजार पर मंथ से कम की होगी उसका रजिस्ट्रेशन कराना होगा। मतलब कि ये 75% का रिजर्वेशन जो चल रहा है ये तीस हजार रुपए पर मंथ की सैलरी से कम वाले लोगों के लिए चल रहा है, कम वाले लोकलाइट्स के लिए चल रहा है कि जिनकी सैलरी हर महीने की तीस हजार रुपए से कम की होगी, तो उनके लिए रिजर्वेशन प्रोवाइड कराने की बात की जा रही है। इसके अलावा ये भी कहा गया कि जैसे कि अभी के लिए तो तीस हजार इन्होंने मेंशन किया है, बट आगे चल के अगर सरकार चेंज करना चाहे तो सरकार चेंज भी कर सकती है एक नोटिफिकेशन के थ्रू, राइट, ये सब रूल्स रेगुलेशंस वगैरह भी। और ये बताया जा रहा है कि ये बिल जैसे ही लागू हो जाता है, उस लागू होने के तीन महीने के अंदर अंदर पूरी चीज यहाँ पर करनी पड़ेगी, राइट। पूरी की पूरी चीज जो है एम्प्लॉयज को रजिस्टर करने की फॉलो करनी होगी। जो भी रूल्स इस 75% रिजर्वेशन से रिलेटेड है उनको, उस रूल्स को सभी एम्प्लॉयर को जो है वो कंप्लाई करना पड़ेगा रूल से। और बताया जा रहा है कि किसी भी व्यक्ति को नौकरी नहीं मिलेगी अगर उसका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो पोर्टल में कंप्लीट नहीं होता है तो, राइट। तो किसी को नौकरी ही नहीं मिलेगी और कोई भी लोकल कैंडिडेट्स वो एलिजिबल नहीं होंगे जब तक कि वो अपने आप को ये पोर्टल में रजिस्ट्रे रजिस्टर नहीं करा लेते। तो लोकल कैंडिडेट्स को भी, लोकल एम्प्लॉइज को भी अपने आप को रजिस्टर कराना होगा, तभी उनको ये 75% का बेनिफिट मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। और एम्प्लॉयर जो है वो एग्जेम्पशन क्लेम कर सकते हैं अगर उन्हें adequate number of local candidate desired skill qualification या प्रोफिशिएंसी के नहीं मिलते हैं तो। अब ये ये वाली बात बहुत बेहतरीन इस बिल के अंदर है जो कि हरियाणा वाले में नहीं थी, जिसके बारे में हमने बात करी। बट प्रॉब्लम यहां पर यही है कि एक लूपहोल इसके अंदर ये है कि एग्जेम्पशन मिलना या नहीं मिलना या एग्जेम्पशन अप्रूव होना या नहीं अप्रूव होना वो पूरा का पूरा सरकार के हाथ में है। अगर सरकार डिसअप्रूव करना चाहेगी तो वो डिसअप्रूव भी कर सकती है, वेरियस चीजें बता के कि अगर नहीं है तो आप ढूंढो, वैसे लोगों को लोकलाइट इश्तिहार दो, यानी कि खर्चा करो कुल मिला के, तो ये वाली चीज हो जाएगी। तो ये कहीं ना कहीं एक प्रकार का बैरियर है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में। भले ही एग्जेम्पशन की बात क्यों ना कर दी हो, बट फ्रीडम नहीं है बिजनेस करने का, राइट। एक बाउंडेशन कर दिया है कंपनी के ऊपर, तो वो कहीं ना कहीं से कंपनी जो है वो पलायन कर जाएंगी, भाग जाएंगी, राइट। तो ये वाली चीज हमें देखने का, आप खुद सोचो ना, आप ऐसी जगह पर ऑपरेट करोगे कि जहां पर आपके ऊपर इस प्रकार का प्रेशर क्रिएट कर दिया जाएगा, इसमें तो आपका उल्टा और ज्यादा पैसा खर्च होगा इश्तिहार वगैरह करने में, एडवर्टीजमेंट वगैरह करने में, मतलब। और इवन क्या पता उस क्षेत्र में कहीं पर भी ना हो उस प्रकार के लोग, दूर दराज से लोग आ रहे हो, तो उनका भी आपको ट्रैवल एक्सपेंस वगैरह और वेरियस चीजें जो है वो फिर देखभाल करनी पड़ेगी उस प्रकार की भी, कैब की सर्विस और फलाना तमाम चीजें होती है ना। अगर किसी भी एम्प्लॉय को आप रखते हो तो उसके, उसको भी आपको कुछ फैसिलिटीज बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड कराने होते हैं, वो एक कंपनी का होता है दायित्व। इसके अलावा employer will have to furnish a quarterly return about vacancy and employment on portal, यानी कि पोर्टल में अपनी वैकेंसी के बारे में भी इन्हें बताना पड़ेगा, which will be examined by authorised officer. तो उस पर जांच करेंगे जा जाकर ऑथोराइज्ड ऑफिसर, तो उसमें भी फिर वो करप्शन वाली कहानी भी आ जाएगी, क्योंकि हमारा देश अभी भी करप्शन फ्री जो है वो हुआ नहीं है, राइट। तो ये वाली हरकतें भी यहाँ पर फिर शुरू हो जाएंगी, ये सब चीजें भी देखने को मिलेंगी जो कि एक कंपनी के ऊपर एक प्रेशर क्रिएट करेंगी। और ये जो ऑथोराइज्ड ऑफिसर होंगे वो डिस्ट्रिक्ट एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर के तौर पर होंगे, जो कि कभी भी वेरिफिकेशन के लिए बुलवा सकते हैं रिकॉर्ड्स को। तो इससे क्या होगा, कई बार ऐसा भी होता है ना कि कई सारे लोग जैसे कि कॉम्पिटिटर्स वगैरह जो होते हैं आपस में, अगर एक आधी कॉम्पिटिटर की पहचान जो है वो किसी बड़े अधिकारी के साथ है तो वो क्या कर सकता है, वो दूसरे अपने कॉम्पिटिटर्स को परेशान करवा सकता है उस अधिकारी, अधिकारी को पीछे छोड़कर। ऐसी हरकतें होती रहती हैं, नॉर्मल सी चीज है। तो ये इसमें बड़ी दिक्कतें हैं इस प्रकार के बिल में, इस प्रकार के कानून में, राइट। तो और aggrieved employer may also file an appeal within 60 days of an order passed by AO or DO in front of appellate authority। यानी कि अब ये भी हो सकता है कि एक एम्प्लॉयर है, राइट। तो उस, अ, मतलब अथॉरिटी ने उसके ऊपर कार्रवाई करने के लिए बोल दिया, तो वो जो एम्प्लॉयर है वो अपीलेट अथॉरिटी यानी कि और ऊपर वाली अथॉरिटी के पास जाकर, जो कि director employment and training government of Jharkhand के हमें देखने को मिलेंगे, तो उनके पास जाकर अपनी अपील जो है वो फाइल कर सकते हैं। अब किसके पास इतना टाइम है? जो इंसान खुद बिजनेस कर रहा होता है वो ये सब चीजों को अवॉइड ही करता है। वो कई बार तो कई सारे ऐसे बिजनेसमैन भी हमें देखने को मिलते हैं, वो बोलते हैं कि अरे यार क्यों, अ, पचेड़े में पड़े, लो पैसा लो और खत्म करो, राइट, हमें नहीं आना। क्योंकि एक बिजनेसमैन के लिए या एक कंपनी वाले के लिए उस बहुत इंपॉर्टेंट रहता है उसका टाइम, कि क्योंकि उस टाइम में ही वो पूरा पैसा छापता है ना। वो अगर ये लीगल एक्टिविटीज में अगर लग जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि उसका नुकसान हो जाएगा बिजनेस में, है कि नहीं। ये वाली पॉइंट भी समझने की कोशिश करो, क्योंकि चीजों को आपको कॉन्सेप्ट को क्लियर रखना है सिविल सर्विसेज के अंदर हर तरीके से। और क्या-क्या चिंताएं जो है वो इस पॉलिसी से जुड़ी हुई हम लोग को नजर आती हैं, तो सबसे पहली बात तो आर्टिकल 16 का सीधे-सीधे यहाँ पर उल्लंघन होता है। आर्टिकल 16 के अंदर हम लोग को क्या चीज देखने को मिलती है, तो अगर आप आर्टिकल 16 में जाएंगे तो आपको equality of opportunity in matters of public employment दिखेगा। तो क्या होता है कि सरकार पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए रिजर्वेशन वगैरह प्रोवाइड करती है, वो अपॉर्चुनिटी जो है, अ, उसको इक्वल करने के लिए वेरियस कदम उठा सकती है, बट वहां पर पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की बात की गई है कॉन्स्टिट्यूशन में, प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट की बात नहीं की गई है, राइट। तो सीधे सीधे आर्टिकल 16 का उल्लंघन है, राइट। इसके अलावा यूनिटी इन डाइवर्सिटी पर इंपैक्ट पड़ रहा है, जैसे कि आज की डेट में मैं कहीं पर भी जाकर किसी भी राज्य में जाकर जॉब कर सकता हूं, बट इस प्रकार का मुझे फ्रीडम है तो, और कहीं पर भी यानी कि मैं जाकर जॉब कर सकता हूं, किसी भी प्रकार का प्लेस तो होता है ना कि एक्सप्लॉइटेशन जो होता है, जो हमें देखने को मिलता है कि हमारी फंडामेंटल राइट्स हमें प्रोटेक्ट करती है कि मुझे, अ, जो ग्राउंड्स होते हैं एक्सप्लॉइटेशन के, उसमें एक ग्राउंड जो है वो प्लेस का भी है कि कहां से सामने वाला व्यक्ति आ रहा है, तो सामने वाले के तो फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन हो रहा है सीधे सीधे। अगर मैं किसी दूसरी स्टेट से आ रहा हूं तो मैं दूसरी स्टेट का हूं, प्लेस के आधार पर जो है वो, अ, एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, मुझे जॉब नहीं दी जा रही है कि मैं उस प्लेस से बिलोंग कर रहा हूं, तो ये तो सीधे सीधे कहानी जो है वो खराब हो गई ना। और हमारी कंट्री के अंदर हमें क्वासी फेडरल सिस्टम देखने को मिलता है, हमारा फेडरलिज्म हम लोग फॉलो करते हैं, राइट। हमारे पास दो या दो से ज्यादा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट्स हम लोग को देखने को मिलती हैं, राइट। तो ये वाला फीचर भी खराब हो रहा है इस चीज के कारण, इस बिल के कारण, कि जो फेडरलिज्म की जो प्रिंसिपल्स हैं, जो प्रैक्टिस हैं, वो फॉलो नहीं हो पाएंगी प्रॉपर तरीके से अगर ये कानून एग्जिस्ट करेगा तो। तो ये सब चिंताएं हैं इस कानून से रिलेटेड। और ये जो पॉलिसी है गाइस, ये ऐसी सिचुएशन बना देगी लोकल्स और नॉन लोकल्स के बीच में एक, अ, मतलब डिवीजन क्रिएट कर देंगी लोकल्स और नॉन लोकल्स के बीच, बीच में, राइट। और ये बेसिकली कई बार तो दंगे भी इसके कारण हो सकते हैं, जैसे कि कोई कुछ लोकल नॉन लोकलाइट्स हैं, वो ऑब्वियस ही बात है वहां पर अ-, अगर वो रह रहे हैं और उनको उस जगह पर जॉब नहीं मिल रही है तो क्या पता मारना पीटना शुरू कर दें वो लोकलाइट्स को, या फिर लोकलाइट्स नॉन लोकलाइट्स जैसे ही आए भगाना शुरू कर दें उनको, अलग तरीके से देखना शुरू कर देंगे, अरे देखो यार ये आ गया हमारी जॉब खाने। आज की डेट में ऐसा नहीं होता है, आज की डेट में सब भाईचारे से रहते हैं, कोई भी आया है कहीं पर भी रेंट पे रह रहा है, जॉब कर रहे हैं, तो लोग खुशी खुशी उनके साथ बातचीत करते हैं, घुल मिल जाते हैं लोकलाइट्स। बट फिर क्या होगा, फिर इस प्रकार का डिवाइड जो है वो क्रिएट हो जाएगा। और इस बिल के थ्रू एक और पॉइंट, इस बिल के थ्रू जो कॉमन सिटीजन्स हैं उनके दिमाग में ये चीज डाली जा रही है बार बार कि ये बिल लाया इसलिए आ रहा है कि हमें तो यार लोकलाइट्स को की, को रिजर्वेशन देना है, लोकलाइट्स की जॉब सिक्योर करनी है। तो लोकलाइट्स के माइंड में क्या आएगा कि नॉन लोकलाइट्स लोग हमारी जॉब खा गए। तो इस प्रकार की चीजें भी होंगी। तो ये वाला पॉइंट भी आप लोग को थोड़ा दिमाग में लेते हुए चलना है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। और इसके अलावा क्या मैंने आपको बताया, ये पहले ही बता दिया, कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिस्करेज होगा, एमएनसी वगैरह कोई कंपनी वगैरह नहीं आएगी, फ्रीडम ऑफ बिजनेस पर इंपैक्ट होगा, वही चीज मैं पूरी बता चुका हूं। कंपटीशन की स्पिरिट के अगेंस्ट हो जाएगा ये, तो इसमें भी बहुत सारी चीजें इस प्रकार की देखने को मिलती है, जैसे कि मैंने वो एक आपको बताया था कि करप्शन वाली कहानी बताई थी ना थोड़ी देर पहले। और साथ ही साथ कंपटीशन ही नहीं हो पाएगा, एक जैसी स्किल्स वाले लोग मिलेंगे या फिर मतलब एक्सपर्ट्स वगैरह को हायर नहीं कर सकती कोई कंपनी, क्योंकि कोई कंपनी किसके लिए जानी जाती है, अगर किसी कंपनी के अंदर अगर एक्सपर्ट्स होंगे और एक्सपर्ट्स वहां पर लोकल एरियाज पर नहीं है, कंपनी के पास अभी फ्रीडम है बाहर से अपने पास एक्सपर्ट्स बुलाकर जॉब करवाने की, जैसे कि उस कंपनी के अंदर जो है वो वो कंपनी आगे बढ़ बढ़ पाए और दूसरी कंपनी से कंपीट कर पाए। फिर दूसरी कंपनी भी क्या करेगी, दूसरी कंपनी देखती है कि अरे यार उसने तो वहां से एक्सपर्ट को बुला लिया, मैं भी किसी रिक्रूटमेंट करता हूं किसी ऐसे व्यक्ति का जो बहुत एक्सपर्ट व्यक्ति है हुआ तो मैं बाहर फॉरेन से उसको बुला लूंगा अपनी कंपनी में ग्रोथ करवाने के लिए, राइट। तो ये क्या हो रहा है, एक हेल्दी कंपटीशन जो है वो क्रिएट हो रहा है और इस हेल्दी कंपटीशन के कारण जो कंज्यूमर्स है उनको बेनिफिट मिल रहा है, क्योंकि कंपनी जो है वो बेस्ट टू बेस्ट पर्सन को लेकर आ रही है, राइट। ये वाली चीज है। तो ये सब कंपटीशन की स्पिरिट भी पूरी खत्म हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको इस टॉपिक को समझना है। होपफुली आपको पूरी चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी, राइट। और ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस प्रकार के लगातार ऐसे जो बिल्स आ रहे हैं, टॉपिक्स जो हमें देखने को मिल रहे हैं, उस पर एक अच्छी पकड़ रख के चलो, मेंस के लिए भी और प्रीलिम्स के लिए भी। अब गाइस डिस्कस करेंगे मुल्ला पेरियार डैम के मुद्दे के बारे में, इशू के बारे में। तो देखिए अभी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने वार्निंग दी है तमिलनाडु को मुल्ला पेरियार केस में, तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है, तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि तमिलनाडु के जो चीफ सेक्रेटरी हैं ये पर्सनली रिस्पॉन्सिबल होंगे और इनके खिलाफ अप्रोप्रिएट एक्शन लिए जाएंगे अगर वो इंफॉर्मेशन नहीं देते हैं रूल कर्व के बारे में मुल्ला पेरियार डैम के ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट द्वारा अपॉइंट की गई सुपरवाइजरी कमेटी को। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इन्होंने एक सुपरवाइजरी कमेटी अपॉइंट करी थी और इस सुपरवाइजरी कमेटी को अगर प्रॉपर अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशन तमिलनाडु के चीफ सेक्रेटरी नहीं देते हैं तो वो पर्सनली रिस्पॉन्सिबल होंगे और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। और गई सुपरवाइजरी कमेटी जो है वो डायरेक्शन जारी करेगी कि किस प्रकार के एक्शन जो है वो लिए जाएं, ये स्टेप्स के बारे में बताएगी, तीन कोर सेफ्टी इश्यूज को किस प्रकार से एड्रेस किया जाए उससे रिलेटेड ये डायरेक्शन जारी करेगी। और तीन कोर सेफ्टी इश्यूज कौन से कौन से हैं, monitoring and performance of the instrumentation of the dam, मतलब कि जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं डैम में, डैम में इंस्ट्रूमेंट्स यानी कि उपकरण वगैरह, डैम में काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट्स लगे होते हैं, राइट। जैसे कि डैम के अंदर आपको पता होगा कि पानी को छोड़ने के लिए गेट्स को ओपन करना रहता है, क्लोज करना रहता है, तो उसके लिए मशीनरी वगैरह होती है, वेरियस इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह होते हैं। तो ये बेसिकली कमेटी चेक करेगी, मॉनिटर करेगी कि इंस्ट्रूमेंट कैसा है, ठीक है कि नहीं है, वो सही तरीके से परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, राइट। तो पहले तो उससे रिलेटेड एक रिपोर्ट तैयार करेगी। इसके अलावा रूल कर्व को फाइनलाइज करेगी और फिक्स करेगी गेट ऑपरेटिंग शेड्यूल को। अब रूल कर्व क्या होता है तो उसके बारे में थोड़ी देर से मैं आपको समझाता हूँ, बट ये ध्यान में रखो कि रूल कर्व को ये फाइनलाइज करेगी और फिक्स करेगी गेट ओपनिंग शेड्यूल को कि कब गेट ओपन करना चाहिए, पानी का लेवल कितना होगा तब गेट ओपन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो पूरी ये डिटेल में एक मतलब वो करेगी, रिपोर्ट जारी करेगी और उस रिपोर्ट के आधार पर इनको ऑपरेट करना पड़ेगा, राइट, तमिलनाडु की, क्योंकि मुल्ला पेरियार डैम को ऑपरेट करने का जिम्मा जो है वो तमिलनाडु के पास है। हालांकि मैं आपको बता दूं मुल्ला पेरियार डैम जो है वो केरला का डैम है, राइट, केरला का, बट अभी लीज पे तमिलनाडु के पास गया हुआ है, तो उसके बारे में मैं भी आपको आगे चल के बताऊंगा। तो दूसरा पॉइंट है, दूसरा सेफ्टी इशू के बारे में ये करने वाली है, रूल कर्व को फाइनल करेगी और फिक्स करेगी गेट ऑपरेटिंग शेड्यूल को और सबमिट करेगी कंप्लायंस रिपोर्ट चार हफ्ते में। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई जा रही है, इसके बारे में आप लोग को जानकारी होनी चाहिए कि क्या ये सुपरवाइजरी कमेटी करने वाली है और पूरा मामला क्या है गाइस। तो केरला गवर्नमेंट ने आरोप लगाए हैं तमिलनाडु के ऊपर, किस चीज़ के लिए कि ये अडॉप्ट कर रही है ऑब्सोलीट गेट ऑपरेशन शेड्यूल को, जो कि बहुत पुराना है, 1939 का। अब ऑब्सोलीट का मतलब आउटडेटेड होता है, कि ये एक बहुत पुराने आउटडेटेड गेट ऑपरेटिंग शेड्यूल को फॉलो कर रही है, जो कि सेफ्टी के लिए काफ़ी खतरनाक है, राइट। और इसने बताया हुआ है कि यहाँ पर प्रॉपर तरीके से सुपरविजन भी नहीं हो रहा वाटर लेवल्स का डैम में, प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड नहीं मेंटेन किया जा रहा कि डैम में कब पानी का स्तर जो है वो ऊपर बढ़ रहा है या घट रहा है, तो उसकी प्रॉपर डिटेलिंग जो है वो, प्रॉपर मॉनिटरिंग जो है वो नहीं हो रही है, राइट। और ये डैम जो है वो पेरियार टाइगर रिजर्व के काफ़ी नज़दीक है और इस डैम को अगर कुछ होता है, डैम फेलियर अगर देखने को मिलता है, तो बहुत बड़ी दुविधा जो है वो हो जाएगी। इवन ये तक बताया जा रहा है कि इस डैम अगर बाई चांस फेल हो गया किसी भी रीजन के कारण, तो कुछ नहीं तो सीधे सीधे करीब कुछ नहीं तो तीस लाख के आसपास लोगों की मौतें तो होना पक्का है। तीस लाख, थर्टी लैक्स लोग अफेक्ट होने वाले हैं। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। इसके अलावा रूल कर्व के बारे में आपको बता रहा था, तो रूल कर्व क्या है ये जान लो आप। तो rule curve in a dam decides the fluctuating storage level in a reservoir. तो डैम के अंदर जो पानी जो है वो ऊपर और नीचे जो फ्लक्चुएट करता है, राइट, पानी यानी कि कभी पानी का लेवल ऊपर होगा, कभी पानी का लेवल नीचे होगा, फिर ऊपर होगा, फिर नीचे होगा। तो ये रूल कर्व जो है ये डैम के अंदर डिसाइड करता है कि फ्लक्चुएटिंग स्टोरेज लेवल क्या है, राइट, कि किस प्रकार से फ्लक्चुएट कर रहा है डैम के अंदर पानी, right. The gate opening schedule of dam is based on rule curve. तो रूल कर्व के आधार पर ही ये डिसाइड किया जाता है कि गेट को कब ओपन किया जाएगा, कितना ओपन किया जाएगा डैम के, ठीक है, क्लियर है बात है।
और ये कोर सेफ्टी मैकेनिज्म जो होता है डैम का, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रूल कर्व। तो ध्यान में रखना, रूल कर्व अगर आ जाए किससे रिलेटेड है, किससे एसोसिएटेड है, क्योंकि ये चीज आपसे, ये टर्म आपसे पूछा जा सकता है। तो रूल कर्व जो है वो अगर ऑप्शन में अगर डैम वाली चीज कुछ लिखी होगी ना कि डैम के गेट ओपनिंग या क्लोजिंग से रिलेटेड, तो वो मार्क करना, नहीं तो पता लगे इकोनॉमिक्स में आपको यहाँ पर उलझा दिया जाए कि रूल कर्व सुनकर लोग इकोनॉमिक्स की तरफ आगे चले जाएं, बट ये मैकेनिज्म हम लोग को इसका देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखना क्योंकि यहाँ पर उलझाया जा सकता है आप लोगों को। अच्छा, इसके अलावा थोड़ी सी बात कर लेते हैं मुल्ला पेरियार डैम के बारे में। ये डैम कहाँ पर लोकेटेड है, ध्यान रखना केरला में है, ये पूछा जा सकता है। बट अगर पूछ लिया जाए कि ये डैम किसके द्वारा ऑपरेट किया जाता है, तो तमिलनाडु आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये तमिलनाडु के द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है 1886 से, क्योंकि तमिलनाडु ने इस डैम को 999 ईयर्स के लिए लीज पर ले लिया था, राइट। और पेरियार लेक लीज एग्रीमेंट के थ्रू ये लिया गया था तमिलनाडु के द्वारा ये डैम को ऑपरेट करने के लिए केरला से। और ये साइन हुआ था महाराजा ऑफ त्रावणकोर और secretary of state for India के बीच में ये एग्रीमेंट, ये पेरियार इरिगेशन वर्क्स के लिए। और जो कंस्ट्रक्शन हुआ है इस डैम पर 1887 और 1895 के बीच में, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब ये कंस्ट्रक्शन हुआ था डैम का, तो इसमें जो नदी है, नदी जो हमें देखने को मिलती है, हालांकि मैं आपको बता दूं ये डैम जो है वो दो नदी के संगम पर लोकेटेड है, ये मुल्ला मुल्लायार और पेरियार नदी जो केरला की इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में हमें देखने को मिलती है। तो उसका जो जहां पर संगम होता है तो वहां पर ये डैम बनाया गया है। अब जब ये डैम वहां पर बना है तो इस डैम पर मेनली फोकस किया गया था कि ये डैम जो है, ये नदियां जो है वो बे ऑफ बंगाल की तरफ जा रही थी, तो कहा था कि बे ऑफ बंगाल की तरफ नदियां जो है वो ना जाएं, उनका रुख जो है, उनका डायरेक्शन जो है वो चेंज कर दिया इन्होंने इस डैम को बनाकर, इसको अरेबियन सी की तरफ जो है वो मोड़ दिया। यानी कि नदियां जो है वो बे ऑफ बंगाल की तरफ जा रही थी, बट डैम को बनाकर इस नदियों का रुख जो है वो मोड़ मोड़कर वापस अरेबियन सी की तरफ जो है वो कर दिया। और क्योंकि वहां पर जो नीचे वाला क्षेत्र है उसी जगह पर जहां पर मोड़ा गया, तो वहां पर मदुराई का क्षेत्र हम लोग को देखने को मिलता है मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर, तो वहां पर बारिश की बड़ी प्रॉब्लम वगैरह होती है, पानी की बड़ी समस्या वगैरह है, तो इसलिए उसका रुख मोड़ कर जो बंजर जमीन है वहां पे पानी जो है वो मिल जाए, प्रॉपर इरिगेशन जो है वो प्रोवाइड करा सकें वहाँ के किसान और किसानों को लाभ मिल सके मदुराई क्षेत्र के, तो इसलिए ये इस प्रकार से बॉर्डर को डाइवर्ट कर दिया गया था। ठीक है, क्लियर है कॉन्सेप्ट। अब आगे की बात करते हैं। इसके अलावा तमिलनाडु का अभी क्या कहना है, तो तमिलनाडु क्लेम ये करती है कि उसने बहुत तौर तरीके अपनाए हैं इस डैम को मजबूत बनाने के, बट केरला सरकार जो है जैसे ही वाटर लेवल को बढ़ाने की जब बात आती है तो वो उसके ऊपर ब्लॉक करती है, यानी कि बाधा बन जाती है, राइट, बाधा उत्पन्न करती है केरला सरकार। जैसे ही बात आती है कि डैम के पानी के स्तर को बढ़ाना है तो केरला सरकार जो है वो मना करने लगती है, बोलती है मत बढ़ाओ, राइट। तो ये वाली चीज़ हो जाती है। और इससे बताया जा रहा है कि मदुराई के फार्मर्स को बहुत नुकसान हो रहा है क्योंकि उनको जितना पानी मिलना चाहिए था कम मिल पा रहा है, तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई है। और केरला ने क्या आर्ग्यूमेंट किया है, तो केरला ने ये कहा है कि अगर बाय चांस किसी भी रीजन के कारण, इवन अगर अर्थक्वेक की भी बात करें तो अर्थक्वेक अगर बाय चांस आ जाता है इस क्षेत्र में जहां पर ये डैम है, राइट, और सिक्स रिचर स्केल या उससे ऊपर का अगर अर्थक्वेक आ जाता है, क्योंकि अर्थक्वेक प्रोन एरिया ये हम लोग को थोड़ा सा देखने को मिलता है, तो अगर अर्थक्वेक आ गया, ये डैम टूटा, तो तीस लाख लोगों की जान जो है वो चली जाएगी, तीस लाख लोगों की जान खतरे में चली जाएगी। और यहाँ पर हम लोग को पेरियार टाइगर रिजर्व भी पास में ही देखने को मिलता है, तो वाइल्ड लाइफ वगैरह को भी बहुत भारी नुकसान जो है वो हो जाएगा। तो ये चीज़ इन्होंने कही है और इ-, इसी को लेकर ये आर्ग्यूमेंट करती है कि तमिलनाडु जो है वो सही तरीके से डैम की सेफ्टी के बारे में नहीं देख रही है। फिर अभी अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ये कमेटी आ गई है, अब ये जो है वो इससे रिलेटेड रिपोर्ट वगैरह अपनी तैयार करेगी, तब इसके बारे में कुछ अगर होता है तो हम लोग बात करेंगे। बाकी अभी मुल्ला पेरियार डैम के बारे में ये थोड़ी चीज़ ध्यान में रखना है। ये डैम दो नदियों का हम लोग को देखने को मिलता है, संगम पर बनाया गया है, राइट। केरला के अंदर ये डैम है, बट इस डैम, ये डैम हालांकि है तो केरला का, बट इसको ऑपरेट किया जाता है तमिलनाडु के द्वारा, क्योंकि एक लीज हमें देखने को मिली है। तो ये सब बेसिक फैक्ट्स जो है ना, जो जो मैंने भी आपको बताया, वो थोड़ा ध्यान में रखना आप। ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अब गाइस यहाँ पर बात करेंगे <clears throat> एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में। तो मैं चाहूंगा कि आप क्या करिए, अपना जो चैनल है यूट्यूब का current affairs by Kamlaksh Jha, इस चैनल की प्लेलिस्ट पे जाइएगा, वहां पर जीएस पेपर टू करके एक प्लेलिस्ट बनी होगी, उसमें मैंने एंटी डिफेक्शन लॉ जो है वो उसका एक आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। मैंने पूरा डिटेल में एंटी डिफेक्शन लॉ कवर कराया हुआ है। तो अभी के अभी, अभी नहीं, मतलब ये अभी आप पूरा लेक्चर फिनिश कर लो, उसके बाद फिर ये एंटी डिफेक्शन लॉ वाला टॉपिक जरूर से कवर कर लेना। ये इस टॉपिक के बारे में पूरी चीज़ डिटेल में मैंने एक्सप्लेन की हुई है। अगर बाय चांस लिंक नहीं मिलती है तो आप अपना टेलीग्राम का जो चैनल है current affairs by Kamlaksh Jha नाम से, ये डिस्क्रिप्शन पर उस चैनल की लिंक आपको मिल जाएगी। और उस चैनल के साथ साथ आपको एक डिस्कशन ग्रुप की भी लिंक मिलेगी, तो आप उस डिस्कशन ग्रुप पर आकर जो है वो लिंक मांग लेना, राइट। तो आपको लिंक वहां पर प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो देखिए ये टॉपिक न्यूज़ में क्यों था, that is not important for you, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। ये बेसिकली एक नॉमिनेटेड मेंबर के खिलाफ जो है वो एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात की जा रही है कि राज्यसभा के अंदर नॉमिनेटेड मेंबर के खिलाफ जो है वो एंटी डिफेक्शन लॉ जो है वो लाया जाए, तो इसको लेकर अपोजिशन जो है वो कह रही है, तो इसको लेकर ये टॉपिक न्यूज़ में था, बट इतनी इन्फॉर्मेशन is sufficient. बट आपके लिए जो मेन काम की चीज़ थी वो ये थी कि एक तो नॉमिनेटेड मेंबर्स कौन होते हैं और दूसरा एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूँ, नॉमिनेटेड मेंबर्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो राज्यसभा के अंदर बारह नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। कितने होते हैं? बारह। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और ये जो बारह नॉमिनेटेड मेंबर्स जो होते हैं वो अलग-अलग बेसिकली जगह से लिए जाते हैं, जैसे कि literature, science, art, social services की फील्ड से लिए जाते हैं, उनको नॉमिनेट किया जाता है। ऑनरेबल प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनेट करते हैं ऐसे इंडिविजुअल को केंद्र के रिकमेंडेशन के आधार पर। और नॉमिनेटेड मेंबर्स जो होते हैं उनके पास सेम राइट्स होते हैं और प्रिविलेजेस होते हैं एज एन इलेक्टेड मेंबर्स के तौर पर। जो इलेक्टेड मेंबर्स के पास राइट्स और प्रिविलेजेस होते हैं ना, सेम वैसे ही नॉमिनेटेड मेंबर्स के पास भी वही राइट्स और प्रिविलेजेस होते हैं, विद वन नोटेबल डिफरेंस। सिर्फ एक डिफरेंस होता है कि ये ऑनरेबल प्रेसिडेंट के इलेक्शन पर वोट नहीं डाल सकते, बाकी पूरी चीज होती है वो सेम होती है।
ठीक है, तो ये वाली चीज़ है सिंपल सी जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया, एक जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस बात करेंगे I R E N A के बारे में, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी के बारे में। तो अभी इसने अपनी एक रिपोर्ट जारी करी है, that's why ये टॉपिक न्यूज में है। तो world energy transition outlook report ध्यान में रखना, ये पूछा जा सकता है किसके द्वारा रिलीज की जाती है, I R E N A आपको ध्यान में रखना है। इनकी इस रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस क्राइसिस जो है उसने एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कराई है कंट्रीज को कि कंट्रीज अपने फॉसिल फ्यूल्स को, अ, चेंज करके, यानी कि कंट्रीज जो चलती है फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर, कन्वेंशनल फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर, राइट, तो उसको चेंज करके रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के ऊपर, अ, जो है वो काम करना शुरू करें। और ऐसा हुआ भी, हमने देखा भी कि कोरोना वायरस के बाद जो है वो अभी एक्सेलरेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज के ऊपर ज़्यादा काम किया जा रहा है कि अब कंट्रीज जो है वो, अ, फोकस किसके ऊपर कर रही है, रिन्यूएबल एनर्जीज के ऊपर, और वो शिफ्ट कर रही है अपनी इकोनॉमी को कि उनकी इकोनॉमी जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर बेस्ड चले, राइट। तो ये वाली चीज़ हमें देखने को मिल रही है, तो यही चीज़ इस रिपोर्ट में बताई गई है। अब हम लोग बात करेंगे एरीना के बारे में। तो एरीना है क्या? तो ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, राइट। इसका काम क्या होता है, नाम से ही आपको समझ में आना चाहिए, इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी। तो रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर ये काम करती है कि रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग जो है वो सस्टेनेबल तरीके से किया जाए। ये प्रमोट करती है कि सभी कंट्री जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी को अडॉप्ट करें, राइट। उससे रिलेटेड नॉलेज वगैरह जो है वो प्रोवाइड कराती है, एडवांस नॉलेजेस वगैरह। तो ये चीज़ इसकी हमें देखने को मिलती है। पहला इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि एक्सक्लूसिवली रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस करता है, दोनों इंडस्ट्रियलाइज्ड और डेवलपिंग कंट्रीज की नीड्स को एड्रेस करने के लिए काम करता है ये, राइट। तो इसकी ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। 2009 में इसका फाउंडेशन हुआ था और, और ये लागू हो गई थी 2010 से। इसका हेडक्वार्टर हम लोग को मजदर सिटी अबू धाबी में देखने को मिलता है और एरीना एक ऑफिशियल यूनाइटेड नेशंस ऑब्जर्वर के तौर पर भी हमें देखने को मिलती है। तो ये बेसिक से फैक्ट्स हैं जिनकी आपको जानकारी होनी चाहिए। अब गाइस देखो DFI की बात हो रही है, इसके बारे में पहले भी हम लोग कवर कर चुके हैं, आपको शायद याद आ रहा होगा, याद नहीं आ रहा तो अभी आ जाएगा अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हो तो। Development finance institution, union cabinet ने अप्रूव कर दिया है एक बिल को जिसके थ्रू एक बैंक बनाया जा रहा है, national bank for financing infrastructure and development. याद रखना ये नाम, ये पूछा जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट बैंक है ये अभी के लिए। और ये बैंक 111 लाख करोड़ के इंफ्रास्ट्रक्चर को मैनेज करने के लिए बना रहा है, बनाया जा रहा है। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन वाला जो प्रोजेक्ट जो हमारा है, राइट, जिसके थ्रू हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर पे 111 लाख करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने वाले हैं। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के बारे में डिस्कस किया था हम लोगों ने, राइट। तो उसी चीज को पूरा मैनेज करने के लिए एक बैंक तैयार किया जा रहा है, क्योंकि बड़ा अमाउंट है, बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है, और इस बैंक के नाम से ही समझ में आ रहा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट को फाइनेंस करने वाला ये बैंक है। तो इसको सेटअप करने का अप्रूवल जो है वो मिल गया है, उससे रिलेटेड एक बिल जो है वो लाया जाएगा।
गवर्नमेंट जो है गाइस, गवर्नमेंट ने इस बैंक के बारे में बजट में मेंशन किया था कि इस प्रकार का एक नेशनल बैंक जो है वो क्रिएट किया जाएगा, सेटअप किया जाएगा, राइट, इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट की फंडिंग के पर्पस के लिए। और इस बैंक को सेटअप किया जा रहा है बीस हजार करोड़ के कॉर्पस के साथ और इनिशियली पांच हजार करोड़ रुपए सरकार की तरफ से इस बैंक को प्रोवाइड किए जाएंगे। और इनिशियली ये बैंक के जो स्टेक होल्डर होंगे वो पूरी तरह से सरकार होगी स्टेक होल्डर, बाद में जाकर इसके कुछ स्टेक्स को कम कर दिया जाएगा। इसके अलावा इस पर्टिकुलर इनिशियल पीरियड में दस सालों के लिए इस बैंक में टैक्स बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और उसके लिए कुछ अमेंडमेंट्स इंडियन स्टैम्प एक्ट्स में किए जाने हैं। इसके अलावा इस बैंक के एटलीस्ट पचास percent member non official directors के पद पर हमें देखने को मिलेंगे। इसका एक प्रोफेशनल बोर्ड होगा, बोर्ड होगा और इस बोर्ड के कोई एमिनेंट पर्सन, पर्सन जो होंगे जिनको चेयरपर्सन के तौर पर अपॉइंट किया जाएगा, राइट। और ये बैंक क्या करने वाली है गाइस, तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन जैसे मैंने आपको बताया, तो उसके प्रोजेक्ट्स के लिए फंडिंग प्रोवाइड कराने में मदद करेगी, क्रेडिट प्रोवाइड कराने में मदद करेगी। हमारी कंट्री के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की क्रेडिट को एनहेंस करने के लिए, बढ़ाने के लिए ये हमें बैंक देखने को मिल रहा है। अच्छा, यहाँ पर मैं चाहूंगा कि एक क्वेश्चन का आंसर लिखकर बताइए। पहले भी जब मैंने आपको इस टॉपिक को पढ़ाया था तभी भी एक क्वेश्चन पूछा था, फिर से क्वेश्चन ये वाला पूछ रहा हूँ। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। आप सभी लोग जानते हैं कि एक लाख करोड़ रुपए इनिशियली नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के लिए एक लाख करोड़ रुपए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन्वेस्ट करने की बात हुई थी। बाद में जाकर किस कमेटी ने इस एक लाख करोड़ रुपए को बढ़ाकर एक सौ ग्यारह लाख करोड़ रुपए कर दिया, बताओ नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका उस कमेटी का नाम लिखकर बताओ, क्योंकि देखो कमेटी से रिलेटेड इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जब भी मैं आपसे कोई क्वेश्चन पूछता हूं या फिर जब भी मैं आपको बोलता हूं कि ये फलाना टॉपिक को कवर कर लो इस लेक्चर में जाके, तो वो जरूर कर लिया करो। जो भी नए स्टूडेंट, रेगुलर स्टूडेंट्स को तो बहुत अच्छे से पता है, जो नए स्टूडेंट्स हैं मैं उनको बता दूं गाइस कि आपको रेगुलरली इन लेक्चर्स को फॉलो करना है और लेक्चर्स के दौरान जो भी मैं इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं उसको रिलीजियसली फॉलो करना। अगर आप ऐसा करोगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी सिलेक्शन होगा। करंट अफेयर से एक भी टॉपिक जो है, एक भी क्वेश्चन जो है वो छोड़कर नहीं आओगे। और इसका गारंटी प्रूफ भी है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर प्रूफ आप चेक कर सकते हैं कि जो यहाँ पर मैं चीजें कवर कराता हूँ उन्हीं से रिलेटेड आपसे चीजें पूछी जाती है। तो फटाफट इसका आंसर लिखो। और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन वाला टॉपिक जिन स्टूडेंट्स ने नहीं कवर किया है वो जरूर कवर कर लीजिए। अब गाइस डिस्कस करेंगे वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के बारे में। तो ध्यान से सुनना, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एयर पोल्यूशन से रिलेटेड टॉपिक। और आज की डेट में हम लोग तमाम मेजर्स ले रहे हैं कि एयर पोल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए, एयर क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रीलिम्स के लिए नहीं बल्कि मेंस के लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो स्विस ऑर्गेनाइजेशन I Q air, इनके द्वारा रिलीज की गई है ये एयर क्वालिटी, और पूरे दुनिया भर की सिटीज को रैंकिंग दी गई है इस रिपोर्ट में। और किस के आधार पर रैंकिंग प्रोवाइड कराई गई है, तो एक सौ छह कंट्रीज को सेलेक्ट किया गया और उसमें पार्टिकुलेट मैटर 2.5 डेटा को देखते हुए रैंकिंग ऑफर की गई। और ग्राउंड बेस्ड मॉनिटरिंग स्टेशन के आधार पर ये पार्टिकुलेट मैटर 2.5 का डेटा रिकॉर्ड किया था, जिसमें ज्यादातर जो ऐसे मॉनिटरिंग स्टेशंस थे वो गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा ही ऑपरेट किए गए थे।
अब इंडियन सिटीज में एयर पॉल्यूशन कैसा है, तो आप दिल्ली के बारे में जानते ही हैं कि दिल्ली दुनिया की मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल के तौर पर हमें देखने को मिलती है। Point to be noted here, मैंने क्या बोला, मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल, ना कि मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी। तो ये बारीकियों पे आपको ध्यान देना है। तो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी दिल्ली नहीं है, सिटी मोस्ट पॉल्यूटेड के नाम पर टेंथ नंबर पर आती है। मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी के नाम पर दिल्ली जो है वो टेंथ नंबर पर आती है, बट मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल तो नंबर वन में दिल्ली हमें देखने को मिलती है, अगर ऐसा कुछ पूछ लिया जाए तो। समझ पा रहे हो डिफरेंस, कैपिटल और सिटी में डिफरेंस है, है कि नहीं। तो इसके अलावा हालांकि बताया यह गया कि दिल्ली की एयर क्वालिटी जो है उसमें इंप्रूवमेंट रिकॉर्ड किया गया है। मेंस के लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, 2019 से 2020 के पीरियड में 15% का, अ, जो है वो इंप्रूवमेंट देखने को मिला है दिल्ली की एयर क्वालिटी। मतलब कि आप कह सकते हो कि हमने जो मेजर्स लिए हैं अभी इस पीरियड में एयर क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, तो वो सही डायरेक्शन पर, प्रोग्रेसिव डायरेक्शन पर दिखाई दे रहे हैं। और 22 of world 30 most polluted cities including Delhi are in India. तो ये एक बहुत ही खराब बात है और जिसको हम लोग को इंप्रूव करना है कि total top 30 most polluted cities जो पूरे दुनिया भर में हैं उनमें से 22 सिटी हमारे इंडिया की ही है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। गाजियाबाद जो है वो सेकंड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है पूरे दुनिया भर में, चाइना की जिंगजियांग के बाद। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ये वाला डेटा। इसके अलावा 8 इंडियन सिटीज जो है टॉप 10 की लिस्ट में बताई जा रही हैं, बुलंदशहर, बिसराख, अ, जलालपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कानपुर, लखनऊ, ये पूरी यूपी की बताई जा रही हैं। इसके अलावा भिवाड़ी जो राजस्थान में है और फिर दिल्ली। और गाइस इन सिटीज का जो नाम लिया जा रहा है उनमें से अगर आप किसी सिटी में रहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर लिखकर बताइएगा कि आपकी सिटी की क्या रैंकिंग है, इसमें अगर आपको आपकी सिटी दिखाई दे रही है तो। और major sources of India air pollution, यानी कि इंडिया के अंदर एयर पॉल्यूशन का मेन सोर्स क्या-क्या है, transportation, biomass burning for cooking. आपको पता होगा गाइस कि लोग बाग जो है वो आज भी कंडे जलाकर, लकड़ियों को जलाकर खाना पकाते हैं, है कि नहीं। इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, आपको पता है कि इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट होती है हमारे घर में जो बिजली आ रही है ना, जिसके थ्रू आप ये मोबाइल को चार्ज करके लेक्चर को देख रहे हैं, लैपटॉप को चार्ज करके लेक्चर को देख रहे हैं, जो बिजली घर में आती है वो उस बिजली का मेन जो पोर्शन होता है, यानी कि ज्यादा मात्रा में कोयला जलाया जाता है तब जाकर वो बिजली उत्पन्न होती है, और कोयला जब जलता है तब एनवायरमेंट को पॉल्यूट करता है, राइट। तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन भी एक मेजर सोर्स के तौर पर है। इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्री से धुआं निकलता है, कंस्ट्रक्शन, फिर वेस्ट बर्निंग यानी कि स्टबल बर्निंग आप कह सकते हो, राइट। फिर एपिसोडिक एग्रीकल्चरल बर्निंग, तो ये स्टबल बर्निंग में ये आ जाएगा, वेस्ट बर्निंग यानी कि कचरा जलाना, ठीक है। तो ये वाली चीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिल रही है। इसके अलावा पूरे दुनिया भर की क्या हालत है, इंडिया की हालत तो देख ली हमने, तो पूरे दुनिया भर की यह हालत है कि इंडिया जो है वो थर्ड मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री के तौर पर आती है। क्या है? कंट्री। कंट्री के मामले में हम लोग तीसरे नंबर पर हैं और सिटीज के मामले में दूसरे नंबर पर हमारी सिटी आती है आफ्टर चाइना। और टोटल थर्टी सिटीज में से ट्वेंटी टू सिटीज जो है वो हमारी हैं, राइट। और मोस्ट पॉल्यूटेड कैपिटल में हमारी आ जाती है दिल्ली। तो ये चीज आपको इस प्रकार से पता होना चाहिए पूरे डेटा।
तो 2020 में most polluted, third most polluted country के तौर पर इंडिया थी और 2019 में हम लोग फिफ्थ मोस्ट नॉक्सियस पे थे, यानी कि पाँचवें नंबर पर थे 2019 में, फिर बढ़कर हम लोग तीसरे नंबर पर चले गए, मतलब कि खराब बात है। बांग्लादेश और पाकिस्तान जो है वो ऐसी कंट्री थी 2020 में जहाँ पर बहुत बुरी हालत थी। पार्टिकुलेट मैटर 2.5 जो था वो वर्स था इंडिया से भी, तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। और उसके बाद फिर हम आ जाते हैं बांग्लादेश, पाकिस्तान, फिर हम इंडिया तीसरे नंबर पर। चाइना जो है वो कंट्री के मामले में इलेवेंथ नंबर पर बताई जा रही है लेटेस्ट रिपोर्ट के मामले में। 106 मॉनिटर कंट्रीज में से मात्र 24 कंट्री ही ऐसी हैं जिन्होंने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एनुअल गाइडलाइन जो है उसको फॉलो किया, उसको मीट किया 2.5 पार्टिकुलेट मैटर्स के लिए, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। अब आगे किस प्रकार के कदम उठाए जाएं, तो काफ़ी सारी सिटीज इंक्लूडिंग दिल्ली ऑल्सो, जहाँ पर मार्जिनल इंप्रूवमेंट यानी कि ठीक ठाक इंप्रूवमेंट जो है वो थोड़ा बहुत, उतना भी नहीं, थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट जो है वो देखने को मिला है एयर क्वालिटी में लॉकडाउन के कारण, वो भी, राइट, क्योंकि लॉकडाउन में सब एक्टिविटीज बंद थी। और हेल्थ और इकोनॉमिक कॉस्ट जो है वो एयर पोल्यूशन के मामले में वो काफ़ी सीवियर हमें देखने को मिलती है। आपको पता होगा इसकी एयर पोल्यूशन के कारण भी काफ़ी सारे लोगों की हर साल मृत्यु होती है। इसलिए बताया जा रहा है कि सरकार को क्या करना चाहिए, एक मिनट, सरकार को क्या करना चाहिए, सरकार को सस्टेनेबल और क्लीन एनर्जी सोर्सेस को प्रायोरिटी देते हुए कार्य करना चाहिए। साथ ही साथ सिटीज जो हैं, बताया जा रहा है कि यहाँ पर इंकरेज करना चाहिए लो कॉस्ट एक्टिव और कार्बन न्यूट्रल मोबिलिटी के ऊपर, मतलब कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने की यहाँ पर बात की जा रही है। और कहा जा रहा है कि वॉक करो, साइकिल करो, राइट, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का उपयोग करो। तो ये सब ऐसे कदम अगर सिटीज के अंदर सिटीजन्स उठाएँगे तो फिर हम लोग पोल्यूशन लेवल को डिक्रीज कर सकते हैं, राइट। और इसके अलावा क्लीन एनर्जी पे ट्रांजिट करने को स्पीड अप कर दिया जाए, एक्सेलरेट कर दिया जाए कि तेजी से क्लीन एनर्जी पे, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी या रिन्यूएबल सोर्सेज के थ्रू जो है वो हम लोग जो है वो करें, मतलब कि एक्सेलरेट करें कि ये सब नई नई टेक्नोलॉजीज जो है वो तैयार करें, लोग उसको अडॉप्ट करें, right. Clean transport not only save life but also dramatically reduce health care related cost. तो क्लीन ट्रांसपोर्ट जो है वो ना ही सिर्फ जान बचाएगा बल्कि हमें ये भी देखने को मिलेगा कि हेल्थ केयर रिलेटेड कॉस्ट जो होता है, यानी कि जो हॉस्पिटल्स वगैरह में जो खर्चे होते हैं हेल्थ केयर के ऊपर, तो उसको भी रिड्यूस करने में मदद करेगा। तो ये मेंस के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आपको ध्यान में रखना है। और ये था आपके लिए आज का लास्ट टॉपिक, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं तो लाइक का बटन हिट किए बगैर मत जाइएगा। नए आए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर गाइस जरूर कर दीजिएगा लेक्चर को। और मैं आपको बता दूँ कि आपके लिए यूपीएससी 2021 की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। 15 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट हैं, 10 फुल लेंथ टेस्ट हैं, डिटेल सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा टेस्ट का, बाइलिंगुअल टेस्ट है, इंग्लिश हिंदी दोनों में टेस्ट हैं। और सबसे मेन और खास बात, इस टेस्ट में आपको डेली टारगेट्स प्रोवाइड किए जाते हैं कि आप यूपीएससी 2021 प्रीलिम्स से पहले पहले पूरा अपना सिलेबस कंप्लीट कर लें। तो 22 मार्च से पहले पहले इस टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन कर लीजिएगा तो आप, आपको इसका बेस्ट बेनिफिट जो है वो मिलेगा, राइट। क्योंकि 22 मार्च से टारगेट्स जो है वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगे और हर वीकेंड पर टेस्ट होगा। और आपको बता दें कि टेस्ट जो है वो 100-100 क्वेश्चन का होगा। और टेस्ट से रिलेटेड अगर और कुछ आपको जानकारी चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट कर लेना, nine seven one three two eight two eight three eight ये मेरा नंबर है। आप व्हाट्सएप करके या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, राइट। और इसकी फीस मात्र 1299 की इसकी फीस है टेस्ट सीरीज की, राइट। इसके अलावा आपके लिए सी सेट का कोर्स अवेलेबल है, हिस्ट्री का कोर्स अवेलेबल है, पूरी हिस्ट्री एंशिएंट मेडिवल और मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पूरी कवर करवाई जाएगी, राइट, जिससे कि आप एग्जाम को क्लियर कर सकें, राइट। मतलब कि इस तरीके से पूरे कोर्स को यहाँ पर मैंने डिजाइन करवाया हुआ है कि इस कोर्स को कवर करने के बाद आपको और कुछ कवर करने की जरूरत नहीं और इसमें पूरा प्रॉपर आपको मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाता है। इसके अलावा जिन भी स्टूडेंट का ऑप्शनल सोशियोलॉजी है, हाईली रिकमेंडेड कि कुछ और मत सोचो, इसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो सोशियोलॉजी के अपने पास जो टीचर हैं, सर हैं, एक्सपर्ट फैकल्टी हैं और वो उन्होंने ऑलरेडी सिलेक्शन करा चुका है और साथ अपने पास बिठाकर उन्होंने U-, UPSC rank 5 2018 का सिलेक्शन करवाया है। जीरो से पूरी तैयारी आपकी सोशियोलॉजी की करवाई जा रही है, टेस्ट सीरीज वगैरह सब कुछ इसमें इंक्लूडेड है गाइस, मतलब और इस पर्टिकुलर रेट में आपको और कहीं नहीं, क्योंकि यहाँ पर जो मैं आपको रेट प्रोवाइड कराता हूँ वो कि स्टूडेंट जो है वो अफोर्ड कर सके उसी के अकॉर्डिंग रेट प्रोवाइड कराता हूँ, ना कि ऐसे रेट जो कि पेरेंट्स अफोर्ड कर सके, राइट। क्योंकि पेरेंट्स तो अफोर्ड कर लेंगे सभी के, नो डाउट, क्योंकि बच्चों की शिक्षा के लिए कौन पेरेंट्स पीछे हटते हैं, तो इसी का जो है वो इंस्टीट्यूशन फायदा उठाते हैं और अपन जो चीज़ प्रोवाइड कराते हैं वो ऐसी प्रोवाइड कराते हैं कि जिससे कि हम लोग का भी जो है एज अ टीचर जो है वो, वो चल सके सर्वाइवल, क्योंकि लग्जरी में हम लोग बिलीव नहीं करते, सर्वाइवल बस चलता रहे वही काफ़ी है, राइट। और हमारे लिए तो लग्जरी ये है कि आप, आपको फ़ायदा मिले, आपको फ़ायदा मिलेगा तो ऑटोमेटिकली आप प्रमोट करोगे, राइट, और भी लोगों को बताओगे कि यार ये सर से हमें फ़ायदा मिला है, तो अल्टीमेटली हमारा ही फ़ायदा है, तो हमारे लिए लग्जरी आप लोग हो, राइट। तो चलो एनीवेज ये चीज़ बतानी थी। और बाकी current affairs का पेड पैकेज अवेलेबल है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ की फीस में आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ मिलती है, आपको हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, आपको वीकली कंपाइलेशन प्रोवाइड किया जाता है पीडीएफ का, आपको मंथली मैगजीन दी जाती है, इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज़ की फीस में। और एमसीक्यू भी अवेलेबल है प्रैक्टिस करने के लिए, अगर आपको चाहिए तो आप ये भी ले सकते हैं। बाकी एक ऑफर भी है, ये भी आप ले सकते हैं, राइट। तो अब चलो फिर अब हम लोग मिलेंगे कल के लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.